अस्सलाम वालेकुम welcome Apple house kitchen.
Hello friends, आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक हो। देश में कोरोना वायरस फिर से बढ़ चुका है। प्लीज़ जब भी बाहर जाए।
मास्क एंड सैनिटाइज का ज़रूर इस्तेमाल कीजिए और कोविड नाइन्टीन वैक्सीन ज़रूर लगाइए।
चलिए आज की रेसिपी शुरू करेंगे।
आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ chocolate syrup, जिसे बनाना आसान भी है और ये एकदम मार्केट जैसी टेस्टी बनकर तैयार होगी। इसके लिए हमें चाहिए टू टेबलस्पून buttter लेंगे, Vanilla Essence, one cup sugar, पानी, cocoa powder four tablespoon, flour लेंगे वन टेबलस्पून, एक सॉस पैन लेंगे, सॉस पैन में sugar डाल देंगे, cocoa powder डालेंगे। आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल बटन को प्रेस कीजिए ताकि मेरे नए लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले पहुंचे।
buttter डालेंगे। मिक्स करने के बाद पानी को डाल देंगे। गैस ऑन करेंगे, उसके बाद पैन रखेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। आपको मेरे चैनल में टेस्टी एंड हेल्दी रेसिपी ज़रूर मिलेंगे। प्लीज़ वॉच एंड शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। ये बॉयल होने लगा है, एक बार चेक करेंगे। इसे चलाते ही रहेंगे और लो फ्लेम ही रखेंगे गैस को। इस आटे में पानी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। और थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि एक भी गुठली ना रहे।
ये फिफ्टी परसेंट गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसे डाल देंगे। डालने के बाद लगातार इसे चलाते ही रहेंगे। Vanilla Essen डालेंगे। हाफ टेबल स्पून। देखिए हमारा chocolate syrup बन चुका है। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से थिक हो चुका है। गैस को बंद कर देंगे। देखिए हमने कितने अच्छे से घर में ही आसानी से chocolate syrup बना लिया है, एकदम मार्केट जैसी। उसका कलर वैसे ही और उसका थिकनेस वैसे ही सेम मार्केट जैसी।
आप इसे कंटेनर बॉक्स में डाल दीजिए, जब चाहे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों को दूध में डालकर दे सकते हैं, केक बनाते वक्त, चॉकलेट बनाते वक्त, बिस्किट बनाते वक्त इसे डाल सकते हैं और इसे ice cream में भी डाल सकते हैं।
इंशाअल्लाह अगली रेसिपी में हम ज़रूर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।